हे गाइस तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज हम बात करने वाले हैं कि स्पाइडरमैन across the spider-verse में चल क्या रहा है। आखिर क्यों Miles को मिगेल ओहारा अपने साथ ज्वाइन करने नहीं दिया एंड ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से सारे स्पाइडी Miles के पीछे पड़ गए। ऑब्वियसली अभी तक सिर्फ ट्रेलर्स आए हैं ना कि मूवी, तो हम जो भी इस वीडियो में बात करेंगे वो Theories होंगे। तो without wasting any more time let's begin. शुरुआत करते हैं हम इस बात से कि स्पाइडरमैन 2099 ने लॉवी क्यों बनाया, जिसका रिलेशन कहीं ना कहीं उसकी बेटी से जुड़ा हो सकता है, जिसकी सिर्फ तस्वीर अभी तक हमें देखने को मिली है, इम्प्लाइंग कि वो मर चुकी होगी। अब स्पाइडरमैन 2099 की बेटी के मरने के दो कारण हो सकते हैं। पहला ये कि उसकी डेथ स्पाइडरमैन 2099 के लिए एक अंकल बेन की डेथ के जैसा होगा, जो कि मिगेल ओहारा को स्पाइडरमैन 2099 बनने में मदद करे, या फिर उसकी डेथ किसी मल्टीवर्सल इवेंट से हुई होगी एंड वो मल्टीवर्स में नजर इसीलिए रख रहा है ताकि फ्यूचर में कभी ऐसा ना हो। अब ये दोनों ही चीजें होने के बहुत ही ज्यादा चांसेस है, क्योंकि हम ट्रेलर में स्पाइडरमैन 2099 को ये बोलते हुए सुनते हैं कि अंकल बेन की डेथ अगर नहीं होती तो यहाँ पे कई सारे स्पाइडरमैन भी नहीं होते, इम्प्लाइंग कि अंकल बेन की डेथ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक सॉर्ट ऑफ एब्सोल्यूट पॉइंट के जैसा, जो कि मेरे ख्याल से इस सवाल का जवाब होगा जिसको Miles ने पूछा होगा कि अगर तुम्हारे पास मौका होता कि अंकल बेन की मौत को रोक सको तो क्या तुम लोग उसको रोकना नहीं चाहोगे। अब इसका जवाब तो स्पाइडरमैन 2099 ने ये दे दिया कि अंकल बेन की डेथ की वजह से इतने सारे स्पाइडरमैन बने हैं, बट हो सकता है कि इस सवाल का जवाब बाकी स्पाइडरमैन भी डिफरेंटली दे, जहां कुछ लोग उनकी मौत को रोकना चाहेंगे, जहां कुछ लोग उसको रोकना नहीं चाहेंगे। मोस्टली उस मौत को वो लोग नहीं रोकना चाहेंगे क्योंकि वो सैक्रिफाइस ही उनको स्पाइडरमैन बनाता है और एक तरह का एब्सोल्यूट पॉइंट होने की वजह से उनके यूनिवर्स में बैलेंस बना रहता है। अब आप सोच रहे होंगे कि Miles के लाइफ में तो प्राउलर जो कि उसके अंकल थे वो मर चुके हैं, तो यहाँ पे अंकल बेन वाली बात तो खत्म हो जाती है, तो यहाँ पे किसकी डेथ को लेकर बात चल रहा है, जिसका जवाब मैं दे देता हूं, और वो और कोई नहीं बल्कि Miles मोरालेस के डैड होंगे। क्योंकि अभी तक कॉमिक्स, एनिमेटेड शो या गेम किसी को भी आप उठा लो, उसके अंदर Miles के डैड एक पॉइंट पे आके जरूर मरते हैं। इनफैक्ट ट्रेलर के अंदर हम उसके डैड को एक डाई डाई सिचुएशन में भी देखते हैं एंड उस वक्त बैकग्राउंड में जो वॉइस ओवर चल रहा होता है वहां पे स्पाइडरमैन 2099 ये कहता है कि क्या तुम किसी एक जान के बदले बाकी सबकी जान खतरे में डालोगे, जो कि क्लियरली स्टेट कर रहा है कि यहाँ पे Miles को ये ऑप्शन दिया जा रहा है कि क्या तुम अपने डैड की जान बचाओगे या फिर बाकी सबकी, जहां पे Miles दोनों की जान बचाना चाहता है। लेकिन यहां पर मिगेल ओहारा मतलब कि स्पाइडरमैन 2099 इसका विरोध करता है और इसीलिए यहां पे इन दोनों के बीच में अनबन होता है। और Miles जो कि जानता है कि उसके डैड मरने वाले हैं तो ये उनको बचाने के लिए जाता है, लेकिन स्पाइडरमैन 2099 जो कि ये जानता है कि अगर Miles ने ऐसा किया तो इसका कॉन्सिक्वेंसेस बहुत ही ज्यादा बुरा होगा और मल्टीवर्स में इसका इंपैक्ट पड़ सकता है, इसीलिए वो सारे स्पाइडरमैन को Miles के पीछे लगा देता है। अगर आपको याद हो तो what if series के अंदर हम लोगों ने देखा था कि डॉक्टर स्ट्रेंज ने क्रिस्टीन की जान बचा ली थी, लेकिन उसके वजह से पूरा यूनिवर्स तबाह हो गया था। सिंपल भाषा में बोलूं तो Miles के लाइफ में उसकी डैड की डेथ एक एब्सोल्यूट पॉइंट है जिसको अगर होने से रोका गया तो शायद तक यूनिवर्स तबाह हो सकता है। I know MCU and Sony का spiderverse अलग अलग काम करते हैं, बट ट्रेलर में एमसीयू को अर्थ 19999 से डिनोट करके उन लोगों ने ये क्लियर कर दिया कि सब एक ही थाली के चट्टे पट्टे हैं। प्लस स्पाइडरमैन 2099 का टाइम ट्रेवलिंग डिवाइस काफी सिमिलर है टोनी के टाइम जीपीएस डिवाइस से। अब ये तो हो गया कि क्यों स्पाइडरमैन 2099 ने सारे स्पाइडरमैन के वर्जन को Miles के पीछे लगा दिया। अब बात करते हैं कि स्पाइडरमैन 2099 क्यों Miles को अपनी टीम में लेने से मना कर देता है, जिसके लिए आपको spiderverse के पार्ट वन मूवी को याद करना होगा, जहां स्पाइडरमैन 2099 के इंट्रो के साथ ही हमें बताया जाता है कि कुछ स्पाइडरमैन के वजह से यूनिवर्स तबाह होने के कगार में आ गए थे, मतलब कि यूनिवर्सेस आपस में कोलाइड होने वाले थे, लेकिन वो लोग किसी तरह बच जाते हैं। तो उसी वक्त से स्पाइडरमैन 2099 काइंड ऑफ Miles को एक गैर जिम्मेदार स्पाइडरमैन मानता है और वो उसे कैपेबल नहीं मानता है उसकी टीम ज्वाइन करने का, इसीलिए वो यहाँ पे साफ साफ मना कर देता है कि तुम हमारी टीम का हिस्सा नहीं बन सकते। अब स्पाइडरमैन 2099 भले ही विलेनस वाइब दे रहा हो, बट इस मूवी का मेन विलन स्पॉट है जिसको अभी भी पावर मिला है एंड वो उसमें स्ट्रगल कर रहा है, जिसको हमने इस ट्रेलर में देखा। अब वो कैसे बना एंड उसकी ओरिजिन क्या है, इसके ऊपर हम लोगों ने थ्योरी अपने पिछले वीडियो में दिया हुआ है, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो उसको चेकआउट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा हो सकता है कि जो spiderverse की मूवी को दो पार्ट में बांटा गया हो, उसमें से पहला पार्ट इस चीज से डील करता है कि स्पाइडरमैन मतलब कि Miles मोरालेस कैसे उस एब्सोल्यूट पॉइंट को होने से रोकता है या फिर किस तरह वो बैलेंस आउट करता है, और वहीं उसका जो सेकंड पार्ट है वो उसके कॉन्सिक्वेंसेस से डील करता है। अब यहाँ पर जो स्पॉट है वो एक फनी कैरेक्टर या फिर कहें कि मजाकिया विलन था मिस्टीरियो के जैसे, लेकिन हो सकता है कि spiderverse के पार्ट वन पार्ट टू के लिए एक बहुत ही बड़ा थ्रेट बने। सो गाइज, आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको हमारे इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया जानने को मिला हो। अगर ऐसा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आप ऐसी चीजें मिस ना करें। Thank you for watching this video. Stay tuned.